आज हम आपके लिए सूजी का अलवा लेकर आएं उसके लिए जिन चीजों की जरूरत है वो एक कप घी देशी घी लिए हमने आप और भी ले सकते हैं एक कप सूजी एक कप चीनी तीनों की कौंटिटी सेम होनी चाहिए यह इस तरह पिर आप भूलेंगे नहीं और यह इलाइची जाएगी चार पांच अगर आप कलर डालना चाहते हैं तो एक चुटकी कलर और यह बदाम इसका गानिश के लिए और इसमें पानी जाएगा तीन क अगर पानी जाएगा और यह इसमें हमने हाफ कप जो है वो गी डालना है पूरा आदा गी अंबार में डालेंगे वो बचा लेते हो आप में डालेंगे और यह जलाइची जो है यह हमने खोल के डालनी है ताकि इसकी खुश्भू आज़े यह चाहता पांच यह बदाल दी कि मैंदल की और यह यह क्याएख सब्सक्का करणा गालना हो जाएगा अगो प्रूंडर के जो घुश्भू अगशामें दुक्ताताब करणा लो क्यों वीज़क घुश्भू स्प्सक्राइकक रिहे कर और जो उमने होएं उसमे डाली हे तिम को इसमें दाल दी पादृ कोश तक यह लाइट बोल्डन हो जाएगा तो इसको हम भूलेंगे इस तरह आपने बिल्कुल लो फ्लेम पे भूलना है ते पांच तेज नहीं करनी नहीं तो इस उजी जल जाएगी और कच्छी रहेगी है जा आप से साथ मिनिट हो गया हमेसे लो फ्लेम पे भूलते हुए और इसका कलर भी चेंज अगया और खुश्वू भी आ रही है तो इस फें हम इत्ती न काप पानी डाल देंगे यह तीन कप पानी हमने इसमें डाल दिया और इसे हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे यह हल्वा वह टेस्टी बनता है आप पूरी के साथ भी से खा सकते हैं के आप चीनी डाल दालिया वह वाब तक शबाना है व सकते हैं और और यह आप पिंच क्यांची करना है यह जो इसमें अब में इसे आपने बीक्स करना ही हैं और यह पतार में देशी ziem थेज करना कर दो कि अधार ने थोड़ी तेज कर दिनिया दर्म्यानी और इसको चम्चा चलाते हुए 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 और यह जो हमने पचा के घी रखा था अधा कफ अब यह मिसमें डाल दे लिए और इसे मिक्स करना अची तरह यह तक्रीबन हमें पांच मीरिट होगे हैं चम्चा चलाते ह हुए और यह किनारे इसने चोड़ दी हैं और गी निकला है अब हम इसे डिशां करते हैं यह सूजी का हलवा बनकर रड़ी हो गया इसे हमने घानिश की है और यह बहुत देस्टी लगड़ा है बहुत अच्छी खुश्भू आ रही है प्रीज आप ट्राइक अगर अब ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दबाएए ताके मेरी वीडियो आने पर नोटिफिकेशन आपको मिल जाए लाइक कीजिए शेयर कीजिए फिर हम कल आप से मिलते हैं शुक्रिया